App Inventor में एक और ऐप बनाना सीखते हैं, जो कि text to speech, speech to text और ट्रांसलेशन फीचर्स जो है App Inventor के, उनको यूज़ करती है। सो फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक बटन है क्लिक फॉर इंस्ट्रक्शंस, जो कि टेक्स्ट टू स्पीच यूज़ कर रहा है।
Click the button below and speak. Click the button below and speak.
फिर स्पीच टू टेक्स्ट जो है, अगर मैं इस बटन को दबा रहा हूँ, hello full stop how are you question mark, तो इस तरीके से जो भी हम डिक्टेट कर रहे हैं उसका हमें यहाँ पर टेक्स्ट जो है वो मिल रहा है। फिर एक और फीचर है जो कि इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट करेगा। तो मैं टाइप कर रहा हूँ hello my name is Atul, how are you, और फिर मैं इंग्लिश टू हिंदी का ये बटन क्लिक कर रहा हूँ तो मुझे ट्रांसलेशन मिल गया, नमस्कार मेरा नाम अतुल, आप कैसे हैं। मैं कुछ और भी टाइप कर सकता हूँ, जैसे India is a large country, तो मुझे ट्रांसलेशन मिल गया, भारत एक विशाल देश है। तो इस तरीके से ये जो हमने ऐप बनाई है फन विद स्पीच, इसमें हम text to speech, speech to text और ट्रांसलेशन, ये तीन जो फीचर्स हैं App Inventor के, इनके बारे में सीखते हैं। App Inventor की वेबसाइट app inventor dot M I T dot E D U में जाकर हम यहाँ क्रिएट ऐप्स का बटन क्लिक कर रहे हैं। मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ, तो ये मेरे एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं। ये जो अभी मैंने आपको प्रोजेक्ट दिखाया ये वो है। तो हम इसी प्रोजेक्ट को स्टेप बाय स्टेप बनाना सीखते हैं। तो मैं यहाँ प्रोजेक्ट्स में जाके कह रहा हूँ स्टार्ट न्यू प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट का नाम स्पीच, फिर हमारा ये नया प्रोजेक्ट खुल गया। तो इस प्रोजेक्ट में हम अभी स्क्रीन वन पर हैं और हम स्क्रीन का जो टाइटल है इसको चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ टाइटल में जाके लिख रहा हूँ फन विद स्पीच, तो यहाँ पर ये हमें फन विद स्पीच मिल गया। और मैं स्क्रीन की जो ओरिएंटेशन है इसको भी लॉक कर रहा हूँ, तो मैं कह रहा हूँ केवल पोर्ट्रेट मोड में ये चलेगी ऐप। उसके बाद हम एक बटन क्रिएट करना चाहते हैं, तो मैं यूज़र इंटरफेस में जाके एक बटन को यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। तो ये जो ब्लू लाइन है ये दिखाती है कि ये बटन किसके नीचे प्लेस हो रहा है। जब हम और एलिमेंट्स ऐड कर रहे होंगे तो ये ब्लू लाइन बहुत क्रिटिकल हो जाती है समझने के लिए कि हम जो नया एलिमेंट ला रहे हैं वो कहाँ पर प्लेस होगा। तो अब हमारे को ये स्क्रीन वन जो है उसमें ये बटन वन मिल गया, तो ये स्क्रीन वन इसका पेरेंट है और ये बटन वन इंडेंटेड इसके अंदर हमें मिल गया। तो हम बटन वन पर जाके एक बेस्ट प्रैक्टिस है कि आप जो भी यहाँ पे लिख रहे हैं, इनका प्रॉपर टाइटल दें इन components का, क्योंकि बाद में जब बहुत सारे components ऐड हो जाते हैं और हम ब्लॉक्स में जाके उनकी प्रोग्रामिंग करते हैं तो याद नहीं रहता कि button one, button two, button three इस तरीके से अगर होगा तो वो याद नहीं रहता। तो इसको मैं जाके रीनेम कर रहा हूँ। ये हम कह रहे हैं कि जो हमारी इंस्ट्रक्शंस हैं, जो कि text-to-speech के रूप में रीड आउट होंगी, ये वो हैं। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ इंस्ट्रक्शंस बटन और मैं इसको कैमल केस में लिख रहा हूँ। कैमल केस मतलब जो हम वर्ड स्टार्ट करते हैं वो फर्स्ट वर्ड जो है वो लोअर केस होता है और उसके बाद जो भी नया वर्ड हम ऐड कर रहे हैं उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल हो जाता है। तो ये कैमल केस है। और फिर मैं इंस्ट्रक्शंस बटन में जाके इस बटन का टेक्स्ट बदल रहा हूँ और मैं यहाँ लिख रहा हूँ क्लिक फॉर इंस्ट्रक्शंस। तो यहाँ पर मुझे ये मिल गया क्लिक फॉर इंस्ट्रक्शंस। अब अगर मैं इस बटन को कोड करना चाहता हूँ तब मैं यहाँ ब्लॉक्स में जा रहा हूँ और यहाँ पे ये मुझे इंस्ट्रक्शंस बटन को अगर मैं क्लिक करता हूँ तो इससे जो भी रिलेटेड हमारे पास प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स और कमांड्स हैं वो हमारे को यहाँ मिल जाते हैं। तो मैं ये पहला जो ब्लॉक है ये लेकर आ रहा हूँ कि when instructions button is clicked do something. और हम क्या करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि जो भी टेक्स्ट है उसको स्पीच के रूप में रीड आउट किया जाए। तो मैं वापस डिज़ाइनर में जाके मीडिया की ड्रॉर खोल रहा हूँ और मीडिया की ड्रॉर पर हमारे को ये text-to-speech का कंपोनेंट है। तो मैं इसको क्लिक करके ड्रॉप कर रहा हूँ, पर ये हमारे यूज़र इंटरफेस में कहीं नहीं ऐड हुआ क्योंकि ये नॉन विजिबल कंपोनेंट है। तो ये इसको हम प्रोग्राम कर सकते हैं पर ये हमारे यूज़र इंटरफेस में नहीं दिखाई देगा। तो अब वापस मैं ब्लॉक्स में जाके text-to-speech को सिलेक्ट करके यहाँ से ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ले रहा हूँ। तो हमारी अब प्रोग्रामिंग इंस्ट्रक्शंस क्या हैं कि जब ये बटन क्लिक होगा तब text-to-speech का जो फंक्शन है उसको कॉल करना और मैसेज क्या पढ़ना। हम यहाँ टेक्स्ट में जाके एक एम्प्टी स्ट्रिंग ले रहे हैं और हम इसके अंदर जो भी टाइप करेंगे वो जो टेक्स्ट है उसको हमारी ऐप एज स्पीच पढ़ देगी। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि क्लिक फॉर इंस्ट्रक्शंस, या और अगर इसको लंबा करना है तो हम कर सकते हैं click this button for instructions. तो ये हमारा एक छोटा सा प्रोग्राम जो है वो बन गया है। अब अगर हम इसको टेस्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ कनेक्ट में जाके यहाँ पर ए आई कंपेनियन क्लिक कर रहे हैं और फिर मैं अपनी टैबलेट में M I T A I two companion app जो है इसको लॉन्च कर रहा हूँ और इस बार मैं स्कैन क्यू आर कोड ये ऑप्शन ले रहा हूँ। तो मैं ये कोड को स्कैन कर रहा हूँ और ये ऑटोमेटिकली जो है ये स्कैन होके कोड वहाँ पर आ गया जो सिक्स लेटर का कोड है और ये अब कनेक्ट हो रही है।
तो कनेक्ट होने के बाद हमारे को यहाँ पर ये क्लिक फॉर इंस्ट्रक्शंस जो है ये मिल गया और अगर हम इसको, इस बटन को क्लिक कर रहे हैं
Click this button for instructions. Click this button for instructions.
तो हम यहाँ पर जो भी लिखेंगे वो चीज़ text-to-speech हो जाएगी। तो अगर मैं यहाँ पर जाके कह रहा हूँ कि you should exercise every day और अब अगर मैं इसको वापस जो ऐप है इस पर ट्राई कर रहा हूँ
You should exercise every day. You should exercise every day.
तो इस तरीके से हम जो भी इस यहाँ पर मैसेज लिखेंगे वो अपने आप text-to-speech में कन्वर्ट हो जाएगा। मैं यहाँ बटन का टाइटल थोड़ा सिंपल कर रहा हूँ और लिख रहा हूँ केवल इंस्ट्रक्शन। अब हम नेक्स्ट फीचर देखते हैं speech-to-text का। तो इसके लिए हम एक और जो यूज़र इंटरफेस में जाके एक और बटन ला रहे हैं और यहाँ पर ये जो ब्लू लाइन है ये हमें बता रही है कि ये कंपोनेंट जब हम यहाँ पे ड्रॉप करेंगे तो ये इंस्ट्रक्शन के नीचे आएगा। ये अभी भी सब कुछ जो है ये इन सब components का पेरेंट जो है वो स्क्रीन वन है। और मैं यहाँ इस बटन इस बटन को पहले तो रीनेम कर रहा हूँ speech text button camel case में, और बटन का नाम लिख रहा हूँ स्पीक आउट। और फिर मैं मीडिया में जाकर अब यहाँ से स्पीच रिकग्निशन का जो कंपोनेंट है ये ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। और अगेन ये यूआई में नहीं मिला, ये हमारे को नॉन विजिबल कंपोनेंट की तरह एज अ कंपोनेंट ऐड हो गया है, पर यूआई में नहीं दिखता। अब मैं जाके वापस ब्लॉक्स में इस, इसकी प्रोग्रामिंग करता हूँ। तो हम कह रहे हैं कि speech-to-text बटन, हम कह रहे हैं कि when speech to text button is clicked, और हम फिर स्पीच रिकग्नाइज़र जो कंपोनेंट था इसको क्लिक करके यहाँ से हम ये फंक्शन ला रहे हैं get when, when this button is clicked call this function and get text. तो अब हम चाहते हैं कि यूज़र जो भी बोलेगा वो हम स्क्रीन में दिखाएं। तो इसके लिए हम वापस डिज़ाइनर में जाके अब यहाँ पर यूज़र इंटरफेस से लेबल का ये कंपोनेंट ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे हैं ब्लू लाइन के नीचे, और ये जो लेबल है इसको हम रीनेम कर रहे हैं स्पीच लेबल, और इसका टेक्स्ट बदल रहे हैं, हम यहाँ कह रहे हैं स्पीच टेक्स्ट, और इसको हम, इसकी विड्थ हम फिल पेरेंट कर सकते हैं। तो हम चाहते क्या हैं कि जब ये स्पीक आउट बटन क्लिक होगा और यूज़र जो भी बोलेगा वो यहाँ पर टाइप हो जाएगा। हम ब्लॉक्स में जाके स्पीच रिकग्नाइज़र में जा रहे हैं और हम यहाँ पर अब ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहे हैं जो कह रहा है कि when speech recognizer after getting the text.
तो जब स्पीकर बोल लेगा और जो भी वो बोला है उसके साथ हमें उस टेक्स्ट का क्या करना है तो वो हम इंस्ट्रक्शन यहाँ दे रहे हैं। तो हम चाहते क्या हैं कि वो जो भी बोलेगा वो टाइप हो जाए, ये जो हमने लेबल क्रिएट किया था। तो हम अब ये स्पीच लेबल के प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स देख रहे हैं और हम कह रहे हैं set set speech label text to यहाँ पर अगर हम ये रिज़ल्ट पे अपना माउस हवर कर रहे हैं तो हमारे को ये गेट रिज़ल्ट मिल रहा है तो हम इसको यहाँ डाल रहे हैं। तो अब जो भी यूज़र स्पीच बोलेगा, वो Speech-to-text कन्वर्ट होके इस लेबल में वहाँ पर टाइप हो जाएगी। अपने प्रोग्राम को अब टेस्ट करके देखते हैं। मैं स्पीक आउट का बटन दबा रहा हूँ। Hello full stop how are you तो इस तरीके से ये जो हमारा Speech-to-text है, ये भी काम कर रहा है। तो इंस्ट्रक्शन में हमारे को text-to-speech मिल रहा है
Click here for instructions.
और स्पीक आउट में हमारे को Speech-to-text का फ़ंक्शन मिल रहा है। India is a large country. तो नेक्स्ट हम इसका यूआई थोड़ा सा इम्प्रूव करके सीखते हैं कि कैसे हम एज अ app इसको कन्वर्ट करके एपीके फ़ाइल बनाकर कैसे अपने android device में transfer कर सकते हैं। तो मैं वापस डिज़ाइनर में जा रहा हूँ और हम बटन्स की को थोड़ा इम्प्रूव कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंस्ट्रक्शन बटन को सिलेक्ट कर रहा हूँ और मैं इसमें बैकग्राउंड कलर इसका ब्लैक करके टेक्स्ट का कलर वाइट कर रहा हूँ और फॉन्ट साइज़ में भी 18 कर रहा हूँ। विड्थ इसकी पिक्सल्स में 100 पिक्सल्स कर रहा हूँ और इसकी हाइट जो है वो मैं 50 पिक्सल्स कर रहा हूँ और शेप मैं कह रहा हूँ राउंडेड। तो इसी तरीके से हम जो अब ये स्पीक आउट का बटन है इसको भी, इसकी लुक्स भी इम्प्रूव कर लेते हैं। इन दोनों को सेंटर अलाइन करने के लिए मैं स्क्रीन को सिलेक्ट करके अलाइन हॉरिजॉन्टल में सेंटर कह रहा हूँ और उसके बाद जो हमारा ये लेबल था स्पीच लेबल, इसको मैं कह रहा हूँ कि इसकी हाइट लेट्स से 200 पिक्सल्स और इसकी जो विड्थ है मैं कह रहा हूँ फिल पेरेंट और इसको मैं आइटैलिक्स कर देता हूँ और मे बी थोड़ा फॉन्ट साइज़ बढ़ा रहा हूँ। जो हम डिज़ाइन कर रहे हैं इसको हम रियल टाइम देख सकते हैं कि ये यूआई कैसा लग रहा है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये ये जो हमारा इंस्ट्रक्शन वर्ड है ये कंप्लीट नहीं आ रहा है। आई थिंक स्पीक आउट जो है इसको बोल्ड नहीं होना चाहिए और ऊपर इनके बीच में हमें थोड़ा थोड़ा स्पेस डाल देना चाहिए। तो मैं वापस जा रहा हूँ।
हमारे को जो स्पेस डालना है तो स्पेस डालने के लिए हम लेआउट में जाके ये हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट जो है इसको ड्रैग आउट करते हैं। ये ब्लू लाइन की वेट कर रहे हैं बिकॉज़ हमें टॉप में डालना था और अब ये टॉप में मैंने थोड़ा सा स्पेस डाल दिया। ये इसकी कितनी हाइट हो हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि इसकी हाइट हो 50 पिक्सल्स और उसके बाद मैं एक और यहाँ ला रहा हूँ और इसकी भी मैं हाइट कह रहा हूँ हो 50 पिक्सल्स। ये केवल स्पेसर्स का काम कर रहे हैं और फिर मैं एक और ला रहा हूँ बटन के नीचे, स्पीक आउट बटन के नीचे डाल रहा हूँ और इसकी हाइट मैं कह रहा हूँ हो 20 पिक्सल्स। रियल टाइम इसको हम अपने ऐप में देख सकते हैं। तो ये अब हमारा यूआई है जो कि आई थिंक ठीक ठाक लग रहा है।
Click here for instructions.
Hello, how are you. इसके यूज़र इंटरफेस को आप और इम्प्रूव कर सकते हैं, पर हम नेक्स्ट लेवल पे देखते हैं कि हम कैसे ये जो हमने ऐप बनाई है इसको हम कैसे transfer कर सकते हैं अपने फ़ोन पर, क्योंकि अभी तो हम इसको देख रहे हैं एआई, जो एआई कंपेनियन ऐप है उसके थ्रू इसका इंटरफेस देख रहे हैं। तो MIT App Inventor में जो आप ऐप्स बनाते हैं उनको transfer करने के लिए हम यहाँ बिल्ड में जाते हैं और हमारे पास दो ऑप्शंस हैं कि दोनों ही ऑप्शंस में यहाँ पर हमारे को जो है एक APK फाइल मिलेगी। पहली ऑप्शन पे एक QR कोड जनरेट होगा और वो QR कोड जो है वो दो घंटे के लिए वैलिड रहेगा। तो अगर आप कोई ऐप बना रहे हैं जो केवल आप अपने फ़ोन में transfer करना चाहते हैं तो QR कोड ये जो है ये अच्छी ऑप्शन है transfer करने के लिए। पर ये क्योंकि दो घंटे में ये जो भी लिंक मिलेगा आपको वो लैप्स हो जाएगा, इसलिए ये फिर आप अपने फ्रेंड्स वगैरह को भेजने के लिए नहीं यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आप ये सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट करो जिसमें है कि save the APK file to your computer, और फिर APK फाइल आपके कंप्यूटर पे सेव हो जाएगी। आप उसको, अगर वो फाइल साइज़ बहुत बड़ा नहीं है तो आप उसको ईमेल कर सकते हो अपने फ्रेंड्स को, और आपके फ्रेंड्स जो हैं अपने android device में वो APK फाइल खोल कर उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं पहली ऑप्शन यहाँ पे चूज़ कर रहा हूँ कि create a QR code. APK file की कंपाइलेशन थोड़ा टाइम लेती है। हमारी APK फाइल जो है वो बन गई है और उसका हमारे को ये QR कोड मिल गया है। तो अब हम अपने डिवाइस पर जाकर QR कोड रीडर खोल रहे हैं और वो इसको स्कैन कर रहे हैं। तो हमारे को ये एक लिंक मिला जो हम एक ब्राउज़र में खोल रहे हैं।
तो ये हमारी जो नीचे है ये स्पीच APK डाउनलोड हो गई है फ़ाइल, और इसको अगर मैं अब ओपन कर रहा हूँ तो इस APK फ़ाइल को फिर हम इंस्टॉल कर रहे हैं। ये एक मैसेज मिलता है कि प्ले प्रोटेक्ट जो है वो इस ऐप के डेवलपर को रिकग्नाइज़ नहीं करता है, बट हम यहाँ कह रहे हैं इंस्टॉल एनीवे, क्योंकि हमने खुद ये ऐप बनाई है तो हमें पता है कि वो ये सेफ़ ऐप है। तो ऐप इंस्टॉल हो गई और हम अब कह रहे हैं ओपन दी ऐप। जो हमने अभी APK फ़ाइल से इंस्टॉल करी है वो ये ऐप है स्पीच। इसकी जो आइकॉन है MIT App Inventor की डिफ़ॉल्ट आइकॉन है। हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे कि हम कैसे ये आइकॉन भी बदल सकते हैं, पर अभी मैं इसको लॉन्च कर रहा हूँ और हम अब इसको टेस्ट कर सकते हैं।
Click here for instructions. Click here for instructions.
Hello, how are you. तो ये जो दोनों हमारे फीचर्स थे ये चल रहे हैं। इसमें APK फाइल्स जो आप इंस्टॉल कर रहे हैं वो इंस्टॉल करने के लिए आपको एक बात का ख्याल रखना पड़ेगा कि आप सेटिंग्स में जाकर सिक्योरिटी पर जाकर आपको यहाँ पर ये जो फीचर है allow installation of apps from unknown sources, इसको आपको ऑन करना पड़ेगा। अगर आप इसको ऑन नहीं करोगे तो जो लोकली आप APK फाइल से ऐप इंस्टॉल कर रहे हो वो आपकी डिवाइस पे अलाउड नहीं होगी। तो इसको ऑन करोगे तो आपको ये मैसेज मिलेगा और आप इसको ओके कहोगे, तभी जो App Inventor की जो APK फाइल्स हैं उनको आप अपने डिवाइस पर इंस्टॉल कर पाओगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम ट्रांसलेशन का फीचर समझते हैं और अपनी ऐप का UI जो है उसको और थोड़ा इम्प्रूव करते हैं।